हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohd Shafik, आप देख रहे हैं MD Plus YouTube channel. तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Bajaj Finance कंपनी से हम लोन कैसे ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में पूरा बताने वाला हूँ कि आपको Bajaj Finance कंपनी से लोन कैसे लेना है, इसमें आपको कितना लोन मिल सकता है और इसमें आपको इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा, इसमें प्रोसेसिंग फ़ीस कितनी लगेगी, क्या क्या हिडन चार्जेस इसमें आपको देने पड़ेंगे, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स इसमें आपको लगाना पड़ेगा, आपकी सैलरी कितनी होनी चाहिए, कौन सी सिटी में आपको कितनी सैलरी होनी चाहिए, कौन सी सिटी में आपको मिल सकता है लोन, कौन सी सिटी में नहीं मिल सकता है। दोस्तों ऑनलाइन अप्लाई करके भी दिखाऊंगा आपको इस वीडियो में। तो अगर आप जानना चाहते हैं इसके बारे में पूरे डिटेल के साथ तो आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं करूंगा आपसे एक रिक्वेस्ट, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक कर दीजिए। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पे आपको ऐसी ही यूजफुल वीडियो मिलती रहेगी। तो दोस्तों हम सबसे पहले बात कर लेते हैं इस कंपनी से हमें लोन कितना मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं यहाँ से आपको 25 लाख रुपए तक का लोन मिल सकता है। अब दोस्तों 25 लाख रुपए के अंदर आपको कितना लोन मिलेगा वो कंपनी आपको डिसाइड करेगी आपके डॉक्यूमेंट के ऊपर और आपकी सैलरी के ऊपर, ठीक है। मतलब 25 लाख तक आपको मिल सकता है, उससे ज़्यादा नहीं मिलेगा, लेकिन उसके अंदर कितना मिलेगा वो आपके डॉक्यूमेंट और आपकी सैलरी पे डिपेंड करता है। दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पे आपकी एज कितनी होनी चाहिए। दोस्तों यहाँ पे एज होनी चाहिए आपकी 23 साल से ऊपर और 55 साल से अंदर, यानी कि अगर 23 साल से कम है तब भी आप इस लोन को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। अगर आपकी एज 55 साल से ऊपर है तब भी आप इस लोन को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और दोस्तों इस लोन को वही लोग अप्लाई कर सकते हैं जो लोग जॉब करते हैं। जॉब मतलब कि हर महीने आपके अकाउंट में सैलरी आनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, सैलरी मतलब अगर किसी कंपनी में आप जॉब कर रहे हैं तो आपको अगर हर महीने सैलरी मिल रही है तो आप इस लोन के लिए एलिजिबल हैं, चाहे आप प्राइवेट कंपनी में जॉब कर रहे हैं चाहे आप सरकारी कंपनी में जॉब कर रहे हैं, मतलब कि आपकी नौकरी होनी चाहिए। अगर आप कोई नौकरी नहीं है आपके पास तो आप इस लोन को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि डॉक्यूमेंट्स हमें इसमें कौन कौन से लगाने हैं। दोस्तों यहाँ पे सबसे फर्स्ट नंबर आपको यहाँ पे केवाईसी डॉक्यूमेंट्स लगाना है। केवाईसी डॉक्यूमेंट्स में आपको यहाँ पे आधार कार्ड और पैन कार्ड आपका चल जाएगा केवाईसी डॉक्यूमेंट्स में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है एम्प्लॉयर आईडी कार्ड। तो दोस्तों यहाँ पे आप कहीं पे भी अगर जॉब करते होंगे तो वहाँ पे आपको एक प्रूफ दिया जाता है कि आप इस कंपनी में काम कर रहे हैं, यानी कि आपको आईडी कार्ड या और कुछ कोई प्रूफ वगैरह दिया जाता है, तो वो चीज़ यहाँ पे आपको देना है। तीसरा चीज़ दोस्तों यहाँ पे salary slip of the provide two month, यानी कि दोस्तों दो महीने की आपको सैलरी स्लिप देनी पड़ेगी। अगर आप किसी कंपनी में जॉब कर रहे हैं तो वहाँ से आपको हर महीने सैलरी स्लिप मिलती होगी, वही चीज़ आपको यहाँ पे लगाना है। दोस्तों चौथा नंबर यहाँ पे आपको देना है bank account statement of your salary account for three month, यानी दोस्तों आपको जिस भी अकाउंट में आपकी सैलरी आती है, आप किसी भी कंपनी में जॉब कर रहे हो तो आपकी सैलरी आपके बैंक अकाउंट में ही आती होगी। तो जिस बैंक अकाउंट में आपकी सैलरी आ रही हो उसी बैंक अकाउंट से आपको तीन महीने का स्टेटमेंट निकाल के आपको इसमें लगाना है। दोस्तों स्टेटमेंट आपको अपने बैंक में भी मिल जाएगा और आप अगर नेट बैंकिंग यूज करते हैं तो वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, या आप अगर मोबाइल बैंकिंग यूज करते हैं तो वहाँ से भी अपनी स्टेटमेंट आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस कंपनी से अगर हम लोन लेते हैं तो हमें इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है बारह पॉइंट निन्यानवे परसेंट यहाँ पे हमें इंटरेस्ट देना है। लगभग दोस्तों मैं आपको सीधा सीधा बता दूँ, यहाँ पे आपको तेरह परसेंट का इंटरेस्ट देना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पे प्रोसेसिंग फ़ीस है इसकी थ्री पॉइंट नाइन्टी नाइन परसेंट, यानी कि दोस्तों आपको जो भी आपका अमाउंट होगा, जैसे कि मान लीजिए एग्जांपल के तौर पे अगर आप एक लाख रुपए ले रहे हैं तो एक लाख रुपए का चार परसेंट के हिसाब से जो भी बनता है उतना ही आपको यहाँ पे प्रोसेसिंग फ़ीस देनी पड़ेगी। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पे एक फ़ीस आपको और देनी है। अगर यहाँ पे आप ऑनलाइन लोन लेते हैं इस कंपनी से तो यहाँ पे आपको चार हज़ार चार सौ निन्यानवे और देना पड़ेगा एक्स्ट्रा। दोस्तों ये किस लिए मैं आपको बता दूं, दोस्तों यहाँ पे अगर आप ऑनलाइन यहाँ से लोन ले रहे हैं तो या तो आप उनके वेबसाइट के थ्रू लेंगे या तो उनके एप्लीकेशन के थ्रू। तो दोस्तों वेबसाइट में भी खर्चा आता है और एप्लीकेशन में भी खर्चा आता है, तो ये सब तो दोस्तों इसीलिए आपसे यहाँ पे चार हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये एक्स्ट्रा लिया जाएगा। दोस्तों मैं आपको बता दूँ, अगर यहाँ पे ऑफलाइन इसी लोन को अप्लाई करते हैं तो आपको यहाँ पे चार हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये एक्स्ट्रा नहीं देना पड़ेगा। और दोस्तों बाकी के जो हेडन चार्जेस हैं, यहाँ पे मैं सारे चार्जेस की बात नहीं कर पाऊँगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे बाकी के जो चार्जेस हैं यहाँ पे हमने स्क्रीन पे डाल दिया है, वीडियो को पॉज करके उसको पढ़ सकते हैं। दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कि अगर इस लोन को हम अप्लाई करना चाहते हैं तो हमारी सैलरी कितनी होनी चाहिए। दोस्तों मैं आपको बता दूं, Bajaj Finance कंपनी ने हर एक सिटीज़ में अलग अलग सैलरीज का यहाँ पे अमाउंट रखा हुआ है। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कौन सी सिटी में कितना अमाउंट यहाँ पे मांगा जा रहा है। दोस्तों अगर आप यहाँ पे जो भी आपकी सिटी है आप देख लीजिए और उस सिटी में कितना अमाउंट यहाँ पे बोला जा रहा है, अगर आपकी उतनी सैलरी है तब आप इस लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब चलिए दोस्तों हम आपको अप्लाई करके दिखा देते हैं कि इस कंपनी से हमें ऑनलाइन लोन के लिए अप्लाई कैसे करना है। दोस्तों एक एप्लीकेशन हमें डाउनलोड करना है जिसका नाम है Bajaj Finserv. ये एप्लीकेशन दोस्तों आपको प्ले स्टोर पे भी मिल जाएगा और इसकी लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहां से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों हम इस एप्लीकेशन को जैसे ही ओपन करेंगे, यहाँ पे हमने इसको पहले से ही ओपन करके रखा है तो इस वजह से डायरेक्ट ये पेज ओपन हो गया है। आप जब फर्स्ट बार इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, यहाँ पे आपसे कुछ परमिशन वगैरह मांगी जाएगी, तो वहाँ पे आपको सारे परमिशन को अलाउ कर देना है। आप जैसे ही सारे परमिशन को अलाउ कर देंगे, आपके पास यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है न्यू यूज़र है या आप एग्जिस्टिंग यूज़र हैं। दोस्तों अगर आप पहली बार लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप न्यू यूज़र ही होंगे, तो हमें यहाँ पे न्यू यूज़र पर क्लिक कर देना है। दोस्तों हम जैसे ही न्यू यूज़र पर क्लिक करते हैं उसके बाद हमें यहाँ पे सैलरी पे क्लिक करना है। हम सैलेड पे जैसे ही क्लिक कर देंगे दोस्तों, यहाँ पे Bajaj Finserv की तरफ से जो भी लोन यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है वो सब लोन यहाँ पे आप देख सकते हैं, बहुत सारी कैटेगरी का लोन यहाँ पे शो हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे दूसरे नंबर पे आपको मिल जाएगा पर्सनल लोन। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में पर्सनल लोन को ही अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों चौबीस घंटे के अंदर आपके अकाउंट में आपका पैसा क्रेडिट हो जाएगा अगर आप लोन के लिए एलिजिबल हो जाते हैं तो। यहाँ पे दोस्तों कैलकुलेटर भी है, यहाँ पे आप कैलकुलेट करके भी जो भी आपका लोन वगैरह है ईएमआई कैलकुलेट करके आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन दिया गया अप्लाई नाउ, यहाँ पे है सी डिटेल। तो यहाँ पे दोस्तों मैं अप्लाई नाउ पे क्लिक कर देता हूँ।
तो दोस्तों हम जैसा ही अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमारे पास कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आपके पास यहाँ पे चार ऑप्शन है। तो यहाँ पे हमें फिर से सैलरीड पे ही क्लिक करना है। जैसे कि आप देखते हैं यहाँ पे सैलरीड लिखा हुआ है, तो हमें यहाँ पे सैलरीड पे ही क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमें सैलरीड पे क्लिक करने के बाद हमें नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ हमें डालनी है। तो चलिए यहाँ पे हम फटाफट अपना मोबाइल नंबर डाल के और डेट ऑफ बर्थ डाल के आगे का प्रोसेस हम बताते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमने अपना मोबाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ दोनों डाल दिया है। अभी हमें इस बटन पे क्लिक कर देना। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक रेड कलर में एक बटन है, हमें इस बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों हमारे पास यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आ चुका है। मैं आपको बता दूं यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम देना है। अगर आपका कोई मिडिल नेम है तो वो भी आप दे सकते हैं, अगर नहीं है तो आप फर्स्ट नेम देके इसको छोड़ दीजिए। उसके बाद यहाँ पे लास्ट नेम देना है। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ पड़ी हुई है। यहाँ पे हमें पिन नंबर देना है। पिन नंबर देने के बाद यहाँ पे हमें करेक्ट रेसिडेंट पिन कोड देना है, यानी कि दोस्तों जहाँ पे आप रहते हैं वहाँ का पिन कोड देना है। पिन कोड देने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कंपनी का नाम देना है, जिस भी कंपनी में आप काम करते हैं। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है नेट मंथली सैलरी, यानी कि आप हर महीने कितना कमाते हैं, ठीक है, जितना भी आप कमाते हैं वो यहाँ पे आपको बताना है। तो चलिए हम यहाँ पे अपनी सारी डिटेल भर देते हैं, उसके बाद आगे का प्रोसेस आपको बता देते हैं। तो दोस्तों जैसा कि यहाँ पे हमने अपनी सारी डिटेल फिल कर दिया है, अभी हम यहाँ पे ये जो रेड वाली बटन है इस पर हम क्लिक कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ चुका है। यहाँ पे आपको अपनी मैरिज स्टेटस डालनी है, यानी कि आपकी शादी हो चुकी है कि नहीं। दोस्तों यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे कई सारे ऑप्शन दिए जाएंगे, जैसे कि मैरिड, सिंगल, डिवोर्स। तो जो भी है आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं सिंगल हूँ, यहाँ पे मैं सिंगल ही कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे रेसिडेंट स्टेटस है। मैं बता दूँ जिस घर में आप रहते हैं क्या वो आपका है या रेंट पे ले रखे हैं या जैसे भी है, मतलब आपके बाबा दादा का है, तो वो चीज़ यहाँ पे आपको बताना है। या रेंटल विथ फैमिली, यानी कि ये घर हमारे फैमिली का है, तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमें बताना है कि हम जिस कंपनी में जॉब करते हैं वहाँ पे हमारी पोस्ट क्या है, मतलब कि हमारा पद क्या है वहाँ पे, वो चीज़ यहाँ पे हमें डालना है। और उसके बाद यहाँ पे हमें अपनी पर्सनल ईमेल आईडी डालनी है। उसके नीचे हमें यहाँ पे कंपनी की ईमेल आईडी डालनी है। कंपनी की ईमेल आईडी दोस्तों आपको अपनी कंपनी में पता कर लेना है कि आपकी कंपनी की ईमेल आईडी क्या है, उसको पता करके वही यहाँ पे डाल देनी है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने अपनी सारी डिटेल फिल कर दिया है। अब हमें यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करना है। तो चलिए हम यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देते हैं। दोस्तों हम जैसे ही कंफर्म पे क्लिक करेंगे यहाँ पे हमारे पास कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अभी मैं आपको बता दूँ यहाँ पे अब आपको कुछ भी नहीं करना है। आपका जो अप्लाई प्रोसेस है वो पूरा हो चुका है। अभी यहाँ पे आपको वेट करना है। जो Bajaj Finance के एजेंट होती हैं वो आपके पास कॉल करेंगे, बस आपको कॉल का इंतज़ार करना है। जैसे ही वो कॉल करते हैं आपका जो भी डिटेल वगैरह है उसको वेरीफाई करेंगे। दोस्तों जैसे ही आपका वेरीफाई प्रोसेस कंप्लीट होता है, चाहे वो फ़ोन पे करें या वो आपके घर पे आएँ, कुल मिला के वेरीफाई होना चाहिए। जैसे ही आपका वेरीफाई कंप्लीट होता है चौबीस घंटे के अंदर अंदर आपके बैंक अकाउंट में जितना भी अमाउंट आपको बताया जाएगा Bajaj Finance कंपनी की तरफ से, उतना अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। दोस्तों हम बात कर लेते हैं ऑफलाइन आप कैसे अप्लाई कर सकते हो। ऑफलाइन अप्लाई करने के लिए मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा, उस लिंक पे आपको क्लिक करना है और आपको पता करना है कि आपकी सिटी में उनका ब्रांच है या नहीं। अगर आपकी सिटी में उनका ब्रांच होगा तो आपको उनके ब्रांच में जाना है, वहाँ भी ऑफलाइन प्रोसेस का तरीका वो लोग आपको बताएंगे क्या क्या आपको करना है। तो दोस्तों बस यही है तरीका Bajaj Finance कंपनी से आप लोन कैसे ले सकते हो। अगर अभी भी आपका कोई भी डाउट या कोई भी सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। उम्मीद करता हूँ दोस्तों हमने आपके सारे डाउट क्लियर कर दिए होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बगल में जो घंटी आती है उस पर भी दबा दीजिएगा, ताकि जैसे ही मैं कोई ऐसी ही यूजफुल जानकारी की वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे भी आप सवाल वगैरह पूछ सकते हैं। दोस्तों चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। ओके दोस्तों, थैंक यू वीडियो देखने के लिए।